जैसे हुन्दी में क्रिया वाचक संग्या कहते हैं पिछले वीडियो लेक्टर में हमने संग्या के बारे में पढ़ा नाउं के बारे में समझा और हमने ये भी जाना कि नाउं कितने टाइपस के होते हैं कितने प्रकार के होते हैं proper noun, common noun, collective noun, material noun और abstract noun आज जिस topic के बारे में हम चर्चा करेंगे यह topic है क्रिया वाचक संग्या यह भी संग्या का एक प्रकार है बहुत ही महतपून topic है और competition exams में mostly यह topic sentence correction exercises में आता है इसे gerund कहते हैं G-E-R-U-N-D जेरंड देखिए होता क्या है इसे हम डीटेल में समझेंगे पहले मैं आपको बता दूँ कि जब भी किसी क्रिया के साथ इंजी लगा कर उसे नाउन की तरह यूज किया जाए तो वो नाउन यानि वो संग्या जेरंड कहलाती है थोड़ा कन्फीजिंग है पर आप समझेंगे इस वीडियो लेक्चर में सबसे पहले important to know before you proceed जेरंड के टॉपिक को समझने से पहले ये समझना जरूरी है बहुत जरूरी है कि किसी भी वाक्य में subject या तो संग्या होती है या फिर सर्वना यानि किसी भी sentence में subject या तो नाउन होता है या फिर एक प्रोनाउन इसके लिख के ले लिजे माल लिजे कोई sentence आपके सामने आया वो sentence में चो subject है वो या तो एक नाउन होगा और या एक प्रोनाउन होगा ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो adjective हो या adverb हो या conjunction हो या proposition हो ऐसा हो ही नहीं सकता यह आप जान दीजे इसके बाद examples मैं आपको देता हूँ examples आपके स दरूरी है success is very important यहाँ पर subject क्या है success success क्या है यह क्या subject है मैंने बताया subject यह तो एक noun है या pronoun है यह प्रोनाउन है यह हमें जानना है pronoun तो यह हो नहीं सकता क्योंकि हमने parts of speech में यह जाना था कि pronoun होते क्या है सर्व नाम जो संग्या की जगह पे आते हैं जैसे he, she, they, I, you यह एक noun है पर कौन सा noun है क्या यह proper noun है, common noun है, material noun है, collective noun है या फिर abstract noun है तो पिछले video lecture में हमने यह समझ लिया है कि यह एक abstract noun है इसी तरह से, अगला example देखिए, अयांश मेरा बेटा है, अयांश is my son, subject है अयांश, कैसा subject है, noun है या pronoun है, बड़ा simple है, यह एक proper noun है, इसके बारे में हम पिछले video lecture में पहले ही समझ चुके हैं तो यह एक व्यक्ति का नाम है और जो व्यक्ति का नाम होता है या वस्तु का नाम या इस्थान का नाम वो क्या होता है, वो होता है proper noun यानि व्यक्ति बाचक संग्या इसी तरह से एक example और लेते हैं, वह मेरा बेटा है, he is my son, यहाँ पर subject है, he, he मतलब वह, he क्या है, यह एक pronoun है, यह बाद हम parts of speech pronoun topic में समझ चुके हैं और यह तो बड़ा common है, हम सभी जानते हैं, he, she, they, it, I, you, we, यह क्या है, यह सब pronoun है, तो मैंने अभी तक आपको तीन examples बताएं, पहले example में subject है, abstract noun, दूसरे example में मैंने अभी आपको बताया, कि subject था pronoun, और इस example में आपके सामने subject है, pronoun, अगला example देखते हैं, अब आपके सामने एक interesting sentence है, पढ़ना अच्छी आदत है, reading is a good habit, यह पर subject है, पढ़ना, किसके बारे में बात हो रही है, पढ़ने के बारे में, तो subject कौन है, पढ़ना, पढ़ना को मैंने कहा reading, क्यों कहा, इसको समझे, दिखिए, read मतलब पढ़ना, read एक verb है, हम सब जानते हैं, read एक verb है, यानि एक kriya है, यह बात हमने parts of speech video lecture में समझी थी, अब मैंने आपको यह बताया, कि subject या तो एक noun हो सकता है, या एक pronoun, और कुछ नहीं हो सकता, तो यह कैसे संबव है, कि यहाँ पर मेरा subject एक verb है, यह तो संबव भी नहीं है, पर यह संबव है, कैसे, जब आप किसी verb के साथ ing लगा देंगे, और उसे subject की तरह use करेंगे, तो फिर वो verb नहीं, बलकि gerund कहलाएगा, और gerund मतलब होता है, क्रिया वाचक संग्या, यानि एक संग्या की तरह आप उस क्रिया को use करेंगे, ing लगा करके, तो यहाँ पर घबराईए नहीं, यह subject भी मेरा संग्या ही है, लेकिन यह संग्या क्या है, क्रिया वाचक संग्या, जिसे आप gerund कहते हैं, और इसी topic कौम्या पढ़ रहे हैं, अब इसकी definition देखते हैं, अब चुक्या हम कुछ basic चीजें समख चुके हैं, gerund के बारे में, तो definition आपके सामने हैं, अगर किसी भी क्रिया के साथ ing लगा कर, उसे संग्या की तरह प्रयोग किया जाए, तो उसे क्रिया वाचक संग्या कहते हैं, If a verb is added with ing and used as a noun in a sentence, then the verb is called gerund, कुछ examples आपके सामने हैं, gerund के, जहां पर verb के साथ ing लगा करके as a noun used किया गया है, Example देखिए, running is good for health, subject है running, running मतलब दोड़ना, meaning में कोई change नहीं है, फर्ट से वितना है कि वो जो verb है, जो क्रिया है, उसके साथ ing लगा दिया और subject की तरह यूज किया, running is good for health, gymming is my routine, playing guitar is my love, play मतलब खेलना, ये तो एक क्रिया है, लेकिन क्रिया के साथ ing लगाया, और as a noun, as a subject, आपने उसको यूज कर लिया, loving you is my habit, smoking is injurious to health, देखिए, यहाँ पर smoking, smoke मतलब क्या होता है, धुम्रपान करना, smoke, और smoke अपने आपने एक क्रिया है, लेकिन मैंने लगाया उसके साथ ing और मैंने उसको as a subject, यूज कर लिया, as a noun, यूज कर लिया, जरंड बना दिया, speak, next sentence है, speaking is more important, speak एक वर्ब है, ing लगा दिया, जरंड बना दिया, यूज कर लिया, जरंड दिया, प्लीक, यूज कर दिया, जरंड भीक, वोज कर दो दे एक कर दो, यूज कर दो